देश के प्रमुक वियफसाई रतन टाटा का मुंबई के ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में निधन हो गया। पत्म विभूशन रतन टाटा के निजी जिन्दगी के बारे में जानने के लिए लोगों में होड मची हुई है। इसा नहीं है कि मुझे शादी करनी का कभी खयाल नहीं आया था। वो भी मेरे साथ इंडिया आईगी। लेकिन 1962 में भारत और चिन युद्ध के कारण उनके मादा पिता ने सहमती नहीं दी और हमारा रिष्टा टूल गया। मैं आज भी अखीला पन महसूस करता हूँ। इस तरह से रतन टाटा ने अपनी दादी की देखबाल के खातिर अपने प्यार के कुर्बानी दे दी थी और फिर कभी भी ये शादी नहीं की। बतादे की बिजनस की दुनिया में उनके युगदान को हमेशा याद किया जाएगा। रतन टाटा की परसनल लाइफ भी उनके प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ काफी चरचित रही थी। बता जाता है कि सीमी ग्रेवाल ही वो एक्ट्रेस थी जिनके साथ रतन का नाम जुड़ा था। हलंकि ये उनका रिष्टा भी काफी लंबा नहीं चल सका।